दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोग को बताने वाला हूं बैंक ऑफ इंडिया का internet Banking कैसे आप घर बैठे ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन से बना सकते हैं। जैसे कि आपने bank of india में अकाउंट ओपन करवाए हैं, अगर आप अपना जो नेट बैंकिंग internet Banking चलाना चाहते हैं, नेट बैंकिंग फर्स्ट टाइम बनाना चाहते हैं, तो कैसे आप अपना जो नेट बैंकिंग बना सकते हैं घर बैठे ऑनलाइन। तो इस वीडियो को आपको पूरा वॉच करना होगा, तभी आप अपना जो ऑनलाइन नेट बैंकिंग बना सकते हैं, नेट बैंकिंग लॉगिन कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो पर वॉच करना है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कुछ पूछना है, कुछ डाउट है तो जरूर कमेंट करें, उसका तुरंत रिप्लाई मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको गूगल या क्रोम ब्राउजर को ओपन करना होगा। तो जो कि मैं गूगल यहाँ खोल लिया हूँ। गूगल खोलने के बाद आपको लिखना होगा बी ओ आई, ठीक है, बी ओ I login यानी bank of india लॉगिन, ऐसे आपको सर्च कर देना होगा। जैसे आपको सर्च करते हैं उसके बाद देख सकते हैं bank of india का ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। आपको सबसे फर्स्ट वाला वेबसाइट, इस पर आपको क्लिक करना होगा। या आपको सीधे आप अपना जो नेट बैंकिंग वाला आपको internet banking B O I वाला ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना होगा, ठीक है, जो कि मैं इस पर क्लिक करता हूँ। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से ऑटोमेटिकली आपको यहाँ जो पेज रीडायरेक्ट कर देगा internet Banking. आप देख सकते हैं यहाँ से आपको अपने internet Banking बना सकते हैं, net banking user ID and password. उसके बाद आपको सामने यहाँ कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा, आप यहाँ देख सकते हैं आपको internet Banking ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद आपको यहाँ एक ऑप्शन मिलेगा पर्सनल सबसे ऊपर, तो सबसे पहले आपको पर्सनल लॉगिन आपको, आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे इस पर क्लिक करते हैं उसके बाद आपके सामने एक एग्री का ऑप्शन मिलेगा, एग्री पे आपको क्लिक कर देना होगा, एग्री एंड कंटिन्यू। उसके बाद देख सकते हैं नेट बैंकिंग पोर्टल पर आ चुके हैं, यहीं से आप अपना जो आपको internet Banking बनाना है। उसके बाद आपके सामने एक स्किप का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसको स्किप कर देना होगा। उसके बाद देख सकते हैं यहीं से आपको सबसे पहले आपको internet banking user ID password बनाना है। उसके बाद आपको यहाँ यूजर आईडी पासवर्ड बनाने के बाद आपको यहाँ यूजर आईडी पासवर्ड डाल के यहाँ कैप्चा को फिलअप करके सबमिट पर क्लिक करके लॉगिन करके अपना जो नेट बैंकिंग मैनेज कर सकते हैं। तो जो कि हमें फर्स्ट टाइम बनाना है internet Banking, तो आपको कैसे बनाना है, आपको एक ऑप्शन मिलेगा न्यू यूजर का, ठीक है, इस न्यू यूजर पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। जैसे इस पर क्लिक करते हैं उसके बाद आपको यहाँ कुछ डिटेल डालने का ऑप्शन आएगा। देख सकते हैं सबसे पहले सेलेक्ट फैसिलिटी, आप व्यू ऑल पे क्लिक करके आपको व्यू एंड ट्रांजेक्शन आपको सेलेक्ट करना है, क्योंकि आप अपना नेट बैंकिंग बनाना चाहते हैं तो नेट बैंकिंग बना लेंगे। व्यू ऑल पे क्लिक करके तो आपको सिर्फ अपने नेट बैंकिंग में देख सकते हैं हर चीज़, लेकिन कुछ चीज़ आपको ट्रांसफर मैनेज नहीं कर सकते हैं। और व्यू एंड ट्रांजेक्शन पे क्लिक करते हैं तो आप जो नेट बैंकिंग बनाकर ट्रांजेक्शन भी कर सकते हैं और अपने नेट बैंकिंग सारा चीज़ देख भी सकते हैं। तो उसके बाद आपके सामने अकाउंट नंबर डालना होगा, जो भी आपका अकाउंट नंबर डाल दीजिएगा होगा वो डाल दीजिएगा। उसके बाद आपको आप मोबाइल नंबर डाल देना होगा, जो भी आपका मोबाइल नंबर का रजिस्टर बैंक में आपका जो मोबाइल नंबर दिया होगा उस मोबाइल नंबर को एंटर कर देना होगा। उसके बाद इस कैप्चा को जिसे दिया गया ऐसे कैप्चा को आपको फिलअप करके यहाँ कंटिन्यू के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना पड़ेगा, जो कि मैं पूरा डिटेल फिलअप करके कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी जाएगा, आप देख सकते हैं जो भी आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर होगा उस पर आपको एक ओ टी पी रिसीव होगा। तो जो कि मुझे ओ टी पी रिसीव हो चुका है। उसके बाद मैं अपना ओ टी पी डाल कर आपको यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक करना पड़ेगा। तो जो कि मैं ओ टी पी डाल के यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं, जैसे ओ टी पी डाल के कंटिन्यू पे क्लिक कर सकते हैं उसके बाद देख सकते हैं आपको डेबिट कार्ड वाला आपको यहाँ ऑप्शन आ जाएगा। आपको डेबिट कार्ड का कुछ आपको डिटेल्स इसमें फिलअप करना पड़ेगा, जैसे देख सकते हैं फर्स्ट फोर डिजिट, ठीक है, आपके ATM कार्ड का फर्स्ट फोर डिजिट आपको अंक डालना होगा। ATM कार्ड का जो आपको चार अंक जो पहला होगा वहीं आपको चार अंक डालना होगा। उसके बाद सेकेंड खंड में आपको यहाँ जो सेकेंड खंड में आपको दिख रहा है इसमें भी आपको जो चार अंक डालना होगा जो कि लास्ट फोर डिजिट, ठीक है, ATM कार्ड का। और आपको फर्स्ट और लास्ट यहीं दो डिजिट आपको डालना होगा दोनों खंड में। उसके बाद ATM कार्ड एक्सपायरी डालना होगा, जो भी आपके ATM कार्ड का एक्सपायरी होगा अपना एक्सपायरी डाल दीजिएगा, जो कि आपका जो भी होता है जीरो एक जैसे कि एस एस एल एस रहता है वैसे आपके अपना एक्सपायरी डाल दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद इस एक्सपायरी डालने के बाद आपको यहाँ डेबिट कम ATM की पिन, ठीक है, डेबिट कम ATM पिन, आपके ATM कार्ड का जो भी पिन होगा आपको पिन डाल देना होगा। सबसे फर्स्ट में आपका ATM कार्ड का चार अंक फर्स्ट डालना होगा। उसके बाद सेकेंड खंड में ATM कार्ड का चार लास्ट अंक डालना होगा। उसके बाद डेबिट कार्ड का एक्सपायरी ATM कार्ड पर लिखा रहता है कब आपका डेबिट कार्ड एक्सपायरी होगा उसका डालना होगा। उसके बाद डेबिट कार्ड का पिन आपको डाल के उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना पड़ेगा। तो जो कि मैं पूरा डिटेल यहाँ फिलअप कर लिया हूँ। उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा टर्म एंड कंडीशन आएगा, आपको कुछ टर्म एंड कंडीशन दिया होगा, आपका पूरा डिटेल आपको शो करेगा। उसके बाद आपको यहाँ टिक पे क्लिक कर देना होगा टर्म एंड कंडीशन पर। उसके बाद आपको यहाँ I agree पर एक ऑप्शन मिलेगा, I agree, इस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। तो जो कि मैं इस पर क्लिक करता हूँ, जैसे इस पर क्लिक करते हैं उसके बाद आपको टर्म एंड कंडीशन एग्री हो जाएगा, ठीक है। अब आपको कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा, देख सकते हैं आपको लॉगिन पासवर्ड बनाने के लिए बोला जाएगा। आप जो लॉगिन पासवर्ड बनाना चाहते हैं अपने हिसाब से, जो भी आपका नेट बैंकिंग का पासवर्ड बनाना चाहते हैं अपने नेट बैंकिंग का पासवर्ड बना लीजिएगा। देख सकते हैं लॉगिन पासवर्ड में आपको जो पासवर्ड बनाना चाहते हैं कैपिटल स्मॉल पूरा चीज़ आपको यहाँ जो मिला जुला वगैरह डालना होगा, जैसे सिंबल वगैरह डालना होगा, ठीक है। मैं आप लोग बता बता रहा हूँ जो डालने के लिए। उसके बाद आपको जो ऊपर आपको पासवर्ड डालना है सेम आपको नीचे भी आपको पासवर्ड डालना है, कंफर्म लॉगिन पासवर्ड। तो जो कि मैं अपना पासवर्ड अपने हिसाब से जो चुनना चाहता हूँ वो चुन सकते हैं। देख सकते हैं कम से कम छः कैरेक्टर से लेकर आपको अट्ठाईस कैरेक्टर तक आपको पासवर्ड चुनना होगा। छः अंक से ऊपर ही आपको पासवर्ड चुनना होगा। सब कुछ मिलाकर आपको वन टू थ्री या सिंबल कैपिटल सब कुछ मिलाकर आपको एंटर करना होगा पासवर्ड। तो जो कि मैं अपना पासवर्ड जो बना लिए हैं, जो बनाना चाहते हैं, उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद देख सकते हैं जो your request to create internet banking user ID is successful, हमारा नेट बैंकिंग सक्सेसफुल बन चुका है। आपको क्या करना होगा, ओके पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे ओके पर क्लिक करते हैं उसके बाद आपको यहाँ पूरा डिटेल यहाँ आ जाएगा ऑटोमेटिकली। देख सकते हैं internet banking एक्नॉलेजमेंट। अब आपको करना क्या होगा, आपको कुछ देर वेट करना होगा, ऑटोमेटिकली पेज रिफ्रेश हो जाएगा, ठीक है। या आपको पूरा डिटेल आपको यहाँ शो कर रहा होगा। देख सकते हैं आपका यूजर आईडी कितना है, आपको कस्टमर आईडी कितना है, आपको लॉगिन यूजर आईडी आपको यहाँ मिल गया होगा, ठीक है। मैं आपको आप जो इस सिक्योरिटी रीजन के लिए हाइड कर दिया हूँ, आपको लॉगिन यूजर आईडी आपको आपके सामने कस्टमर आईडी सब कुछ आपको शो कर रहा है। तो करना क्या होगा, आपको लॉगिन वाले पेज पे फिर से चलना होगा या आपको क्लिक here पर आपको नीचे आपको क्लिक कर देना होगा। उसके बाद आप यहाँ से अपना लॉगिन वाले पेज पर आराम से जाकर वहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। देख सकते हैं फिर से मैं लॉगिन वाले पेज पर आ चुका हूँ, स्किप कर देता हूँ। उसके बाद आपको यूजर आईडी जो यूजर आईडी आपको मिला है यूजर आईडी डाल देना होगा। उसके बाद जो पासवर्ड बनाए थे वो पासवर्ड डाल देना होगा। उसके बाद इस कैप्चा को फिलअप कर देना होगा जैसे दिया गया। उसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपको अपने नेट बैंकिंग में लॉगिन कर पाएंगे। तो बस आप इसी स्टेप को फॉलो करके अपना जो नेट बैंकिंग बना सकते हैं और नेट बैंकिंग में लॉगिन कर सकते हैं। वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं अभी आपको नेट बैंकिंग में लॉगिन करके नहीं बता सकता हूँ। तो बस वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कुछ पूछना है, कुछ डाउट है तो जरूर कमेंट।